दोस्तों Software Engineering की playlist में अब हम बात करने जा रहे हैं Cyclomatic Complexity Measures के बारे में। आखिर में ये होता क्या है, और भी बहुत सारी वीडियो मैंने Software Engineering की अपलोड की है, नहीं देखे हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है playlist का, और नोट्स का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। चैनल पर भाई नए हो तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं बहुत वीडियो फास्ट अपलोड कर रहा हूँ ताकि आपको टाइम से वीडियो मिल जाया करे। तो चलो इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं।
यहाँ पर साइक्लोमेटिक का मतलब क्या है? Cyclomatic complexity is a software metric use to measure the complexity of program. इसकी मदद से हम जो प्रोग्राम होता है उसकी कॉम्प्लेक्सिटी को मेजर करने के लिए हम लोग करते हैं, ठीक। It gives the quantitative measure of logical complexity of the program. Basically quantity quantitative form में देती है, यानी कि नंबर्स फॉर्म जिसे आप, अ, काउंट कर सकते हैं उस फॉर्म में आपको ये दे देती है, 1 2 3 4 5 के फॉर्म में दे देगी कि हाँ आपके प्रोग्राम का लेवल ये है, सब चीज़ें दे देती है आपका, ठीक है। How to calculate cyclomatic complexity, इसे कैलकुलेट कैसे करते हैं, ठीक है। ये देखो M C Cabey proposed the cyclomatic number, ठीक है, उन्होंने प्रपोज किया था साइक्लोमेटिक नंबर अब graph theory as an indicator of software complexity, ठीक। The cyclomatic number is equal to the number of linearly independent path through a program and in its graph representation for a for a program control graph G cyclomatic number V S G is given as, ये होता है फार्मूला। और यहाँ पर ध्यान देना, ई, ई को कहते हैं हम लोग the number of edge in graph G, ठीक। एन को क्या कहते हैं, the number of nodes in graph G, ठीक। अब पी को क्या कहते हैं, the number of connected components in graph G. तो पी मत याद रखिए, काम चल जाएगा, लेकिन आपको यहाँ पर ई एंड एन याद करना पड़ेगा कि नंबर ऑफ एजेस जो होते हैं उसे ई कहते हैं, नंबर ऑफ नोड्स जो होते हैं उसे एन कहते हैं। अरे यार ई, ई स्टार्टिंग है तो कैपिटल ई, एन स्टार्टिंग में है तो ये कैपिटल एन, ठीक है। थोड़ा अब इसके क्वेश्चन को समझ लेते हैं। जैसे कि देखो यहाँ पे सोर्स कोड दिया हुआ है, यहाँ पर देखो एक डायग्राम बना हुआ है, तो इसे कैसे कैलकुलेट किया है, ये देखो formula E minus N plus two P formula है ना Cyclomatic Complexity का, ठीक। तो यहाँ पर देखो ये 9 कैसे आया, इसमें एजेस कितने हैं, एजेस काउंट करो, एज एक कितना है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 एजेस हैं तो 9 लिख दिया। अब नोड देखो कितने कितने हैं, 1 2 3 4 5 6, 6 नोड्स हैं तो 6 लिख दिया, प्लस टू। अब देखो जो प्लस टू था ना, ये देखो प्लस टू तो पहले से दे रखा है, तो सिंपल सा प्लस टू आप यहाँ पे लिख देंगे। वही मैं बोला था ना पी उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अब इसे कैलकुलेट कर लीजिए, 5 आ जाएगा आपका। अब देखो number of different section of the control flow graph and number of binary decision plus one, ठीक। तो ये आपका आंसर आ गया 5। देखो कितना आसान है कैलकुलेट करना, तो I hope कि चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। एंड Cyclomatic Complexity Measure से कुछ एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज को देख लेते हैं। Give complexity of various design, बहुत सारे डिजाइन की कॉम्प्लेक्सिटी आपको बता देती है ये डिजाइन कितना कॉम्प्लेक्स है, ठीक। Computed early in life cycle, ठीक है। Easy to apply, measure minimum efforts, बहुत ही कम एफर्ट्स लगा मेजर वगैरह कर सकते हैं, ठीक है। Measurement programs control complexity and not the data complexity. देखो यहाँ पे प्रोग्राम के कंट्रोल कॉम्प्लेक्सिटी को मेजर करते हैं, ना कि डेटा के कॉम्प्लेक्सिटी को, ये ध्यान दीजिएगा। Nested condition structure हार्डर टू अंडरस्टैंड, ठीक, ignore the size of the program, मतलब ये प्रोग्राम के साइज़ पर नहीं देखता है, उसे इग्नोर कर देता है ये, बल्कि इग्नोर नहीं करना चाहिए। साइज़ भी तो बहुत बड़ा मैटर करता है किसी प्रोग्राम, किसी भी सॉफ्टवेयर के फास्ट होने से। मतलब यार किसी एप्लीकेशन आप कुछ बनाएं, ठीक है, उसमें प्रोग्राम बहुत बड़ा बड़ा लिख दिए हैं, उसका साइज़ बढ़ जाता है ना एप्लीकेशन का, तो भी एक डिसएडवांटेज ही होता है जो कि यहाँ पर ये इग्नोर कर देता है। ठीक, I hope कि सभी चीज़ें आपको अच्छे समझ में आ गई होंगी।